हमारे लिए अच्छा स्वच्छ जल हो, हमारे बच्चों के लिए अच्छा एनवायरनमेंट हो, चाहे वो प्लेग्राउंड्स हो, चाहे शिक्षा हो, चाहे स्वास्थ्य की बात हो, चाहे उनके नैतिक जीवन की, सोशल बॉन्डिंग की, सोशल स्ट्रक्चर की, उनकी सिक्योरिटी की, ये बहुत सारी चीज़ हैं। और जब आप मध्य प्रदेश की बात करते हैं सर, तो मध्य प्रदेश में सबसे बड़ा अभी ज्वलंत मुद्दा जो महिलाओं को लगता है, क्योंकि हम अपने पतियों के जो ईमानदारी की कमाई है उसको कर के रूप में शासन प्रशासन को दे रहे हैं। जब हम किसी भी तरह का टैक्स देते हैं अपनी सुविधा के लिए, तो महिलाएं चाहती हैं कि मेरे पति की जो गाड़ी कमाई है या मेरे द्वारा अर्जित किया हुआ जो धन है और जिस सुविधा के लिए मैं उस धन को प्रशासन को दे रही हूँ, वो सुविधाएं मुझे मिले। यहाँ सबसे बड़ा मुद्दा है हमारे स्वच्छ जल का, और वो है नर्मदा विकास उपकर के रूप में हम 12 साल पहले सरकार को वो पैसा भी दे चुके हैं। तो आज करीब Bhopal की बारह सौ बारह सौ से ऊपर की कॉलोनियां इस बड़े और ज्वलंत मुद्दे से जूझ रही हैं। पूरे प्रदेश की बात करें तो 1200 तो सिर्फ Bhopal राजधानी के ये हाल हैं। इसी तरह बहुत सारे हमारे छोटे बड़े शहर हैं जहाँ पे ये सुविधा नहीं मिल रही है, जो ईमानदारी से टैक्स भी दे रही है सरकार को, जो जनता। तो एज ए नागरिक और महिला नागरिक के तौर पे हम यही चाहेंगे कि जिस रूप में जिस सुविधा के लिए सरकार हमसे टैक्स ले रही है, चाहे वो अच्छी सुविधाओं में सड़कें हो, नर्मदा का शुद्ध जल हो, कॉलोनी हैंडओवर्स, कॉलोनी हैंडओवर इतना बड़ा मुद्दा है हमारा, ये अरबों खरबों का ब्लंडर भी है सर। अगर आप इसके डेप्थ में जाएंगे तो हमारा जो शासन प्रशासन है हमसे कर तो पूरी तरह निचोड़ लेता है, मतलब हमारी गर्दन निचोड़ लेता है। और जब बात आती है नागरिकों की सुविधाओं की, तब हमको कहीं ना कहीं दो चार होना पड़ता है और पूरा इफेक्ट हम महिलाओं की लाइफ स्टाइल पे आता है, क्योंकि जब अच्छी सड़कें नहीं होंगी तो महिलाएं चलेंगी कैसे, बच्चे कैसे चलेंगे, हमारे बुजुर्ग कैसे चलेंगे, हमारे लिए अच्छी लाइट नहीं होगी, स्ट्रीट लाइट नहीं होगी तो हम रात में कैसे, हमारी तो चैन स्नैचिंग हो जाती है, हमको छेड़ लेते हैं, हमारी लड़कियां कोचिंग से आती हैं उनको छेड़ने की बहुत सारी बातें होती हैं। मतलब एक लाइफ स्टाइल जो जीने के लिए हम शासन प्रशासन को पैसा दे रहे हैं वो सारा यहाँ पे नगण्य है।
अब एक चीज आपने बड़ी बखूबी कई सारी समस्याओं को बताया, एक चीज जो मेरे लिए एक तरीके से आश्चर्य का विषय हो सकता है वो है कि राजधानी में भी पीने के पानी की दिक्कत है।
सर आप अगर रिकॉर्ड्स देखें तो नर्मदा जल जो है यहाँ का सबसे बड़ा ज्वलंत मुद्दा है। कई सौ कॉलोनीज ऐसी हैं जिनके रहवासी ईमानदारी से इसी मद में नर्मदा जल, शुद्ध जल के लिए इंडिविजुअल कनेक्शन, मतलब हम अपने घर में नर्मदा का शुद्ध जल चाहिए, हमें कंटामिनेटेड नहीं चाहिए, तो शुद्ध जल का 12 साल पहले ही सरकार को उसका पैसा दे चुके हैं, पर टिल डेट ये मतलब अरबों खरबों हमारी ही कॉलोनी से एक करोड़ कुछ लाख रुपए हम हर साल सरकार को टैक्स देते हैं। तो ये महिलाओं के लिए विडंबना की बात है कि जिस मैं अपने बच्चे के लिए अच्छा ही पानी चाहूंगी ना, हाँ। भाई मेरा बच्चा स्वस्थ कैसे रहेगा जब कंटामिनेटेड वाटर नहीं पिएगा। सरकार की कितनी भी योजना आ जाए कि भाई बच्चे के लिए पोषण है, ये है, तो जब आप अच्छा जल ही हमारे बच्चों को नहीं दोगे, हमारे बच्चे कैसे जिएंगे, किस तरह स्वस्थ रहेंगे? हमारे बुजुर्ग, इवन हम जो घर की महिलाएं जिनका पूरा हमारी ही पूरी धुरी पे ये घर हमारा संचालित होता है, हम स्वस्थ रहेंगे, हमारे पति को हम अच्छी सेवाएं देंगे, हमारे बच्चों का पोषण अच्छा कर पाएंगे, उनको एजुकेशन के लिए आगे बढ़ा पाएंगे, बुजुर्गों की सेवा कर पाएंगे। वो ही नहीं कर पाएंगे तो किस तरह से हम सारी चीजें कर।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।